Hello friends, welcome to our channel ThePrishitaShow. I think पूरी पेरेंटिंग में जो सबसे टफ टास्क होता है वो होता है बच्चे को खाना खिलाना, और वो और भी ज़्यादा टफ हो जाता है जब वो खाना खिलाने के प्रोसेस में हमसे ही कुछ मिस्टेक्स हो जाती हैं। As a parents maximum time हम ही बच्चे को खाना खिलाते हैं और हमारी साइड से ही कुछ मिस्टेक्स हो जाती हैं जो बच्चा प्रॉपर तरीके से, अच्छे तरीके से खाना नहीं खा पाता। तो वो क्या-क्या मिस्टेक्स हमसे हो जाती हैं, क्या-क्या चीज़ें हमें नहीं करनी चाहिए, क्या-क्या चीज़ें हमें करनी चाहिए, वो सब आज इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। और डिस्कस करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक करना है, शेयर करना है और कमेंट करके ज़रूर बताना है वीडियो आपको कैसा लगा। तो शुरू कर लेते हैं। बच्चे को खाना खिलाते टाइम किस किस चीज़ों का हमें ध्यान रखना है। जो सबसे पहली चीज़ है जो पेरेंट्स मैक्सिमम करते हैं, क्योंकि बच्चे खाना नहीं खाते और हमारे पास और कोई ऑप्शन नहीं होता, तो हम उन्हें फोर्स करते हैं कि जितना भी प्लेट में खाना है वो आपको खा के ही उठना है, आपको वो फिनिश करना है। बट वो तरीका गलत है, हमें बच्चों को फोर्स नहीं करना चाहिए। उससे बच्चे की बॉडी पे भी गलत इफ़ेक्ट पड़ता है, बच्चे के माइंड पे गलत इफ़ेक्ट पड़ता है। होता क्या है, जब आप बच्चे को फोर्स करते हो और वो खाना नहीं खा पा रहा होता है तो आपकी इंटेंशन राइट है, आपको ये लगता है कि ये फूड उसकी बॉडी में जाना चाहिए, उसको पूरा न्यूट्रिशन मिलना चाहिए, अगर वो खाना ही नहीं खाएगा तो कैसे उसकी बॉडी चल पाएगी। तो आप अपनी साइड से सही हैं, बट जब आप बच्चे को फोर्स करते हैं तो होता क्या है कि बच्चे वो फोर्स करने के बाद में खाना ख़त्म कर भी लेते हैं किसी तरीके से, बट होता क्या है कि उनके अंदर जो एबिलिटी होनी चाहिए, जो एक चीज़ होनी चाहिए कि उन्हें पता चलना चाहिए कि अब उनका पेट भर गया है और अब उन्हें खाने की रिक्वायरमेंट नहीं है, बट वो ऐसा नहीं होता क्योंकि हम उन्हें फोर्स करते हैं और फिर प्लेट में जितना भी खाना है वो उनको फिनिश करना पड़ता है। तो हमें बच्चे को फोर्स नहीं करना चाहिए क्योंकि उसे कभी पता ही नहीं लग पाएगा कि उसकी भूख कब ख़त्म हो गई है या उसे कब स्टॉप करना है खाने के लिए। सेकंड प्रॉब्लम बच्चों के साथ आता है कि उनको ओवर ईटिंग हो सकती है, उनको प्रॉब्लम हो सकती है। तो अगर बच्चा खाना नहीं खा पा रहा है कंफर्टेबली, आप एक या दो बार उसको कह सकते हैं खाना खाने के लिए, बट आप उसको फोर्स नहीं करें कि उसको खाना खाने के लिए ये प्लेट ख़त्म करना ही है, क्योंकि उसको ओवर ईटिंग हो सकता है और ओवर ईटिंग की वजह से उसकी तबीयत ख़राब हो सकती है, उसकी बॉडी में प्रॉब्लम हो सकता है, डाइजेशन का प्रॉब्लम हो सकता है। और थर्ड चीज़ होती है कि हमारी इसी हैबिट की वजह से बच्चे फिर ओवरवेट हो जाते हैं, क्योंकि हमारे फोर्स करने की वजह से वो खाना ज़्यादा खा लेते हैं और ज़्यादा खाने खाने की वजह से फिर बच्चे ओवरवेट होते चले जाते हैं। तो ये प्रॉब्लम हमारी साइड से ही हो जाती है। आप सॉल्यूशन में सिर्फ इतना कर सकते हो कि जब बच्चा खाना नहीं खा रहा है या उसने इमीडिएट स्टॉप कर दिया है तो उसकी दो तीन चीज़ें हो सकती हैं। हो सकता है उस टाइम पे उसका खाना खाने का मन ना हो, हो सकता है उसको भूख ना हो, हो सकता है कि वो खाना उसको टेस्टी नहीं लग रहा हो।
तो आप क्या कर सकते हो, या तो अभी वो खाना नहीं खा पा रहा है तो आप थोड़ी देर के लिए उस खाने को रख दो। थोड़े से इंटरवल के बाद, आधे पौने घंटे के बाद आप फिर से ट्राई कर सकते हो खाना खिलाने के लिए उसको। हो सकता है कि कुछ टाइम के बाद उसको भूख लग जाए। फिर आपने जो खाना बच्चे को दिया है, आप थोड़ा सा इमेजिन करके देखें या आप देखें कि बच्चे को वो टेस्ट ठीक लग रहा होगा कि नहीं। हो सकता है कि वो खाना बच्चे को टेस्टी ही ना लग रहा हो, तो आपने जो फूड उसको दिया है उसका कुछ ऑल्टरनेट उसको दे दें, हो सकता है वो वो खाना खा लें। तो उसमें कुछ चेंजेस आप कर सकते हो, बट आपको खाना खाने के लिए बच्चे को कभी भी फोर्स नहीं करना है। तो अब बात करते हैं सेकंड चीज़। सेकंड पेरेंट्स क्या करते हैं मैक्सिमम टाइम कि आ, हम बच्चे को थोड़ा सा लालच दे देते हैं कि आ, आप ये खाना खा लो फिर आपको जो है आ, ये डेजर्ट मिल जाएगा। आप कह सकते हैं कि हम बच्चे को रिवॉर्ड देने की बात करते हैं कि आप खाना फिनिश कर लो तो आपको डेजर्ट मिल जाएगा या आपको आइसक्रीम मिल जाएगी या आपको टॉफ़ी मिल जाएगी या फिर हम लोग खेलेंगे, मतलब कुछ भी रिवॉर्ड जो आप करते होंगे आपको पता होगा और आपके बच्चे को वो अच्छा लगता होगा। बट वो रिवॉर्ड वाला भी सिस्टम जो है वो हमें बिल्कुल ख़त्म करना चाहिए, बिल्कुल स्टॉप करना चाहिए। उसका रीज़न ये है कि बच्चे का माइंड बिल्कुल वहीं लगा रहता है, फिर खाना खाने में उसका माइंड लग ही नहीं पाता, वो ठीक से खाना खा ही नहीं पाता, क्योंकि उसको उसको वही इमेजिन हो रहा होता है, उसको वही माइंड में चल रहा होता है कि वो जैसे फिनिश करेगा फटाफट से और उसको फिर टॉफ़ी मिल जाएगी या उसको चॉकलेट मिल जाएगी या जिस भी चीज़ के बारे में आपने उसको बताया या उससे बात करी है, उसको यही होगा कि खाना खाने के बाद उसको खेलने जाना है एंड ऑल। तो आप ऐसा बिल्कुल भी ना करें, ये रिवॉर्ड वाला सिस्टम आप बिल्कुल ख़त्म कर दें, क्योंकि फिर जैसे जैसे बच्चा बड़ा होगा आपको ये हैबिट फिर कंटिन्यू करनी पड़ेगी उसके साथ में। तो ये रिवॉर्ड वाले सिस्टम को बिल्कुल अभी आपको स्टॉप करना है, चाहे आप उसे प्ले टाइम के लिए कहते हो, चाहे उसको किसी खाने की चीज़ के लिए कहते हो। बच्चों को लॉजिकल रीजनिंग समझाइए, बच्चे को खाने का मतलब समझाइए, बच्चे को खाने के बेनिफिट्स समझाइए। वो एक छोटे से बच्चे को भी समझ में आता है अगर आप सिंपल लैंग्वेज में उसको समझाएंगे कि खाना खाने से आपकी हाइट बढ़ेगी या खाना खाने से आपकी मसल स्ट्रांग होगी, आपके बोन स्ट्रांग होंगे। अगर वो कोई चीज़ नहीं खेल पा रहा है या सपोज़ उसको लटकना पसंद है, वो लटक नहीं पा रहा है, तो कुछ भी करके आप थोड़ा सा उसको बोल सकते हो कि ये करने से आप लंबे हो जाओगे, ये खाना खाने से आप आप लंबे हो जाओगे, या कुछ भी करके आप ऐसे करके बच्चों को समझाइए कि खाने की इम्पोर्टेंस क्या है, उनको खाना खाना क्यों ज़रूरी है। आपको बच्चे को फोर्स नहीं करना और आपके आपको बच्चे को रिवॉर्ड में भी इन्वॉल्व नहीं करना कि आप खाना खा लोगे तो आपको ये मिल जाएगा। कई बार हम क्या करते हैं, जब बच्चे को कोई नया खाना हम इंट्रोड्यूस करते हैं तो हम बहुत मेहनत से उसको बनाते हैं, तो हम बच्चे को कई बार फोर्स करने लग जाते हैं कि आपको ये चीज़ ट्राई करनी ही है या आपको ये चीज़ खानी ही है। आप खुद पे इमेजिन करके देखिए कि अगर किसी ने खाना बनाया है और वो कोई नई डिश बनाई है और उन्होंने आपको ऑफ़र किया है कि वो आपको खानी है, क्या आप हर डिश को खा पाएंगे? क्या हर डिश खाने में आपको अच्छी लगेगी? क्या हर एक डिश को देख के आपका मन करेगा कि ये आपको खाना है? तो बच्चे बच्चे ही हैं और वो बहुत छोटे होते हैं। अगर आपने कोई नई चीज़ ट्राई करी है, आप उनको एक बार कह सकते हैं कि आप ये ट्राई करो। अगर बच्चा नहीं ट्राई करना चाह रहा है तो उसको फोर्स आपको नहीं करना है, उसे डिसाइड करने दें उसे खाना है कि नहीं, फिर उसे डिसाइड करने दें कि उसे कितना खाना है।
आप बस इतना कर सकते हो कि जब आप कोई नई चीज़ बच्चे को ट्राई करवाना चाहते हो या आपने कुछ नया आइटम या नई चीज़ उसके लिए बनाई है खाने के लिए, तो आप दो तीन चीज़ें कर सकते हो। बस आपको बच्चे को फोर्स नहीं करना है। आप क्या कर सकते हो कि आपने जो चीज़ उसके लिए बनाई है, सेकंड ऑल्टरनेट उसके लिए साथ में लेके चलें। सपोज़ सपोज़ आपने उसके लिए कोई हलवा बनाया और आपका बच्चा दाल चावल भी खाता है, तो आप एक हलवे पे ही स्टिक ना हो जाएं, दाल चावल उसके लिए साथ में रखें ताकि उसका पेट उससे भर जाए। फिर वो नई चीज़ को आप ट्राई करने के लिए उसको कह सकते हैं कि अभी थोड़ा सा टेस्ट करके देख लो। उसकी फेवरेट आइटम ऑल्टरनेट फूड में नहीं होनी चाहिए। अगर फेवरेट आइटम होगी तो वो सिर्फ वही खाएगा, आपकी नई वाली आइटम को वो नहीं खाएगा। अगर नया आइटम आप देना चाहते हैं तो एक ऑल्टरनेट जिससे उसका पेट थोड़ा सा भर जाए, आप वो साथ में लेके चलें और फिर उसको नया आइटम ट्राई करने के लिए कहें। सेकंड आप कर सकते हैं कि आप पहले वो नया आइटम खुद बच्चे को खा के बताएं और आप ऐसे एक्सप्रेशन दे सकते हो कि ये बहुत यमी है या ये बहुत अच्छा है, तो बच्चे का इंटरेस्ट बनेगा उसको खाने में और बच्चा उसको टेस्ट कर लेगा। और आप क्या कर सकते हो कि आप बच्चे को कह सकते हो कि आप एक बार ही इसको खा के देखो, अगर आपको नहीं अच्छा लगेगा तो आप दोबारा मत ट्राई करना। आप इतना बच्चे को कह सकते हो और बच्चा आपकी बात को समझेगा। हो सकता है कि वो एक स्पून ले ले, अगर उसे अच्छा लगेगा तो वो आगे कंटिन्यू करेगा। अगर उसको अच्छा नहीं लग रहा है तो आपको कंटिन्यू करवाना भी नहीं चाहिए, क्योंकि ज़बरदस्ती आपको किसी भी फूड को बच्चे को नहीं खिलाना है जब तक उसको अच्छा नहीं लग रहा, जब तक उसको कंफर्टेबल नहीं लग रहा। फिर नया आइटम जब आप बच्चे को कोई इंट्रोड्यूस करना चाहते हो तो उसका कोई फेवरेट टाइम हो, जैसे उसका कोई फेवरेट प्ले टाइम हो जिसमें वो बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व हो, या कई बार हम आधा घंटा बच्चे को टीवी देखने के लिए दे देते हैं तो उस टाइम पे वो ज़्यादा इन्वॉल्व हो, तो तब आप बच्चे को नई डिश ट्राई करा सकते हो। उस टाइम पे वो बहुत ईजीली उस चीज़ को खा लेते हैं या उस चीज़ को बहुत ईजीली ट्राई करने के लिए रेडी हो जाते हैं, तो आप वो भी कर सकते हो। तो ये नया चीज़ के लिए आप कुछ ट्रिक्स अप्लाई कर सकते हो, आप ऐसे करके बच्चे को खिला सकते हो, बट आपको कभी भी बच्चे को फोर्स नहीं करना है कि ये नया आइटम आप खाओ और आपको सिर्फ यही खाना है और पूरा फिनिश करना है। ऐसे वाला प्रेशर आप कभी भी बच्चे पे ना डालें। फिर मैं बात करूँगी खाने की प्रेजेंटेशन की। वो रोज़ पॉसिबल नहीं होता, बट रोज़ रोज़ ऐसा खाना बनता भी नहीं है जो बच्चे को पसंद ना हो। समटाइम्स हम ऐसा खाना बनाते हैं जिसमें न्यूट्रिशन पूरा होता है, न्यूट्रिशन रिच होता है, वो वो बच्चे के लिए खाना ज़रूरी होता है। बट कई बार वो प्रेजेंटेशन ऐसा होता है, वो लुक्स ऐसे होते हैं खाने के। फॉर एग्जांपल हम ले लेते हैं पालक ही, आपने बस पालक की सब्ज़ी बच्चे को ऑफ़र कर दी, क्या आपको लगता है बच्चा पालक खा लेगा? बच्चे पालक मैक्सिमम टाइम नहीं खाते हैं, मोर देन नाइन्टी परसेंट बच्चों को पालक अच्छा नहीं लगता है। तो आप थोड़ा सा क्या कर सकते हो, आ, खाने की प्रेजेंटेशन पे थोड़ा सा काम करो, मतलब जो चीज़ उसको अच्छी लगती है। हम यहाँ पे पालक की बात कर रहे थे तो मैं उसी को आगे कंटिन्यू करती हूँ। सपोज़ आपके बच्चे को बटर बहुत ज़्यादा पसंद है तो आप क्या करो कि पालक जो आपने छोटे से बाउल में उसके लिए लिया है उस पर आप अच्छा सा बटर रख दो ताकि बच्चे को थोड़ा इंटरेस्ट बने कि इसमें बटर है, वो उसको खाने के लिए रेडी हो जाएगा। आपके बच्चे को पनीर पसंद है, आप पालक में थोड़ा सा पनीर डाल दो। आपके बच्चे को जो वेजिटेबल पसंद नहीं है, आप उसको थोड़ा सा ब्लेंड कर दो ताकि वो उसको नज़र ना आए। तो ये ट्रिक्स थोड़े से आपको अप्लाई करने हैं। थोड़ा सा कुछ म्योनीज वगैरह डाल के आप थोड़ा सा स्माइली फेस बना दो, टोमेटो केचप से थोड़ा सा स्माइली फेस बना दो। तो मतलब ये ट्रिक्स आपको अप्लाई करने पड़ेंगे। I know थोड़ा सा टफ टास्क है, बच्चे को खाना खिलाना है तो आपको मेहनत करनी पड़ेगी, बनाने में भी, खिलाने में भी और प्रेजेंटेशन में भी। तो बच्चे जब खाना खाते हैं तो उनको टेस्ट का नहीं पता होता कि इसका टेस्ट कैसा होगा, वो उनको खाने के बाद पता चलता है। लेकिन वो खाना वो खा लें उसके लिए आपको प्लेट को पूरे तरीके से डेकोरेट करना, प्रेजेंटेशन अच्छा करना, उनको जो चीज़ अच्छी लगती है उस हिसाब से आपको प्लेट को लगाना, वो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो आप उस पर भी थोड़ा सा काम करें। आ, कई बारी वो हमसे मिस हो जाता है, कई बारी हम ऐसे ही बस दाल चावल बच्चे को दे देते हैं और समटाइम्स वो उसको नहीं अच्छा लग रहा होता, तो आप थोड़ा सा उसके ऊपर काम कर लें, बच्चा ईजिली बहुत अच्छे से खाना खा लेगा। एक मिस्टेक जो हम सबसे ज़्यादा करते हैं, हम बच्चे को स्नैक दे देते हैं मील टाइम से पहले, वो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करता है। बच्चों के फेवरेट होते हैं चिप्स हो गए, ड्रिंक्स हो गए, जूस हो गए, ये हम बच्चे को दे देते हैं थोड़े थोड़े इंटरवल के बाद में। और फिर क्या होता है कि बच्चा ब्रेकफास्ट, लंच और डिनर कुछ भी प्रॉपर तरीके से नहीं कर पाता। तो आप एक तो थोड़ा सा रूल बनाएं कि बच्चे के लिए तीन मील और दो स्नैक ज़रूरी हैं। मतलब आपको उसको ब्रेकफास्ट कराना है, लंच कराना है, डिनर कराना है और इनके बीच में दो स्नैक आपको ज़रूरी हैं। वो स्नैक में आप कभी सूप दे सकते हो या कभी फ्रूट दे सकते हो, ऐसा कुछ आप बच्चे को दे सकते हो। अगर ये फाइव मील्स बच्चा ले लेता है तो बच्चे का पेट अच्छे से भर जाएगा। इसके अलावा आपको कुछ भी चिप्स, कोई भी ड्रिंक्स, जो कोल्ड ड्रिंक बच्चे पीना बहुत पसंद करते हैं, ऐसा आपको कुछ भी देने की ज़रूरत नहीं है। ये जब बच्चे लेते हैं तो बच्चे को भूख ही नहीं लग पाती है, वो चिप्स और वो ड्रिंक से ही बच्चे का पेट भर जाता है। और आप बहुत ज़्यादा ध्यान रखें कि जब जब आपको बच्चे को खाना खिलाना है, कम से कम उससे एक डेढ़ घंटा पहले आप बच्चे को कुछ भी ना दें खाने के लिए, क्योंकि उसको पेट भरा रहेगा तो अगेन वो आपका ब्रेकफास्ट हो, लंच हो या डिनर हो, वो खा ही नहीं पाएगा। तो आप उस चीज़ का भी थोड़ा सा ध्यान रखें कि ये जो हम चिप्स ऑफ़र कर देते हैं बच्चे को या कोल्ड ड्रिंक्स या जूसेस ऑफ़र कर देते हैं, वो आपको कम से कम लंच, डिनर या ब्रेकफास्ट के एक घंटा पहले बिल्कुल भी नहीं करना है, ताकि बच्चे का पेट थोड़ा सा खाली रहेगा तो वो आराम से खाना खा पाएगा। कई बार हम क्या करते हैं, बच्चे को खाना खिलाने के लिए बहुत सारे एग्जाम्पल्स देते हैं और हम पेरेंट्स के पास बहुत सारे एग्जाम्पल्स होते हैं कि आपका फ्रेंड तो इतना खाना खा लेता है, आपका फ्रेंड अच्छे से खाना खाता है। या कई बार हम बच्चे को ये भी बोल देते हैं कि इस दुनिया में बहुत सारे लोग हैं जिनको खाना मिलता भी नहीं है, जो खाना खा भी नहीं पाते हैं, उनको भूखे सोना पड़ता है। तो प्लीज़ आप बच्चे से इस तरीके की बातें ना करें।
बच्चे के लिए ये बात करना उसको समझ से बाहर है, उसको ये समझ में नहीं आएगा कि इसकी वजह से उसको खाना खाना है। उसको खाना खाना सिर्फ समझ में आएगा एक लॉजिकल रीजनिंग से, जो आप उसको बताएंगे कि खाना खाने की इम्पोर्टेंस क्या है, खाना क्यों खाना होता है और खाना खाने से उसके मसल स्ट्रांग होंगे या हाइट बढ़ेगी या ऐसा कुछ आप बच्चे को बताएं। आप बच्चे को कभी कभी कंपैरिजन लेवल पे ना लाएं, किसी भी लेवल पे, चाहे वो खाना खाने से रिलेटेड ही क्यों ना हो कि आपका फ्रेंड या उसका कज़न बहुत अच्छे से खाना खा लेता है। इस तरीके से बच्चे में कंपैरिजन की भावना पैदा होती है, तो वो आप प्लीज़ बच्चे में ना करें। खाना खिलाने के लिए अगर आपको थोड़ा सा भी एफर्ट लगाना है तो एफर्ट सिर्फ आप खाने के ऊपर लगा सकते हैं और थोड़ा सा उसको समझाने पे लगा सकते हैं, खाने की इम्पोर्टेंस उसको बताने में लगा सकते हैं, और किसी चीज़ पे आपको एफर्ट नहीं लगाना है तो सिर्फ उसको ये बताएं या आप उसको इतना कह सकते हैं कि अभी आप खाना खा लो, नहीं तो बाद में आपको भूख लगेगी तो तब मम्मा सो रही होगी। कुछ भी इस तरीके से लॉजिकली आप बच्चे को समझाइए कि खाना खाना ज़रूरी है, टाइम पे खाना ज़रूरी है और प्रॉपर खाना खाना ज़रूरी है। ये आपको किसी भी तरीके से बच्चे को समझाना है और जब ये बच्चे को अच्छे से समझ में आ जाएगी तो बच्चा आराम से खाना खा लेगा। बस ये कुछ टाइम का एफर्ट है जो आपको करना ज़रूरी है। एक और मिस्टेक हम क्या करते हैं कि आ, हम लोग मैक्सिमम खाने के बाद स्वीट खाते हैं और स्वीट हम बाद में ही लेते हैं और हम बच्चे को यही कहते हैं कि जब आप ये खाना ख़त्म कर लोगे तो वो पर्टिकुलर स्वीट आपको मिल जाएगा। अगेन मैं कहूँगी बच्चे का ध्यान उसी स्वीट में लगा रहेगा, उसी डेजर्ट में लगा रहेगा कि ये खाना ख़त्म होगा या ये खाना जल्दी से ख़त्म होगा, किसी भी तरीके से बस ये ख़त्म हो जाए उसके बाद में उसको वो आइसक्रीम मिल जाएगी या उसके बाद में उसको वो डेजर्ट मिल जाएगा। तो आप ऐसा ना करें, आपको जो भी डेजर्ट उसको देना है, जो भी स्वीट उसको देना है वो उसकी प्लेट में उसके साथ ही रख दें। आप बस इतना उसको बता सकते हो कि जो स्वीट खाते हैं वो खाना खाने के बाद खाते हैं, वो स्वीट उसके सामने रहेगा, वो थोड़ा सा कंफर्टेबल रहेगा, उसको पता है कि ये उसको ही खाना है, वो दिमाग उसका वहीं नहीं लगा रहेगा। क्योंकि आप उसको कहोगे कि ये खाना ख़त्म हो जाएगा उसके बाद उसको मिलेगा, वो चीज़ गलत है। आप खाने के साथ ही उसको दे दो, उसको ये बताओ कि ये आपको खाना फिनिश करने के बाद खाना है। स्वीट आइटम जो भी होती है वो खाना खाने के बाद खानी होती है। इस तरीके से आप बच्चे को समझाएं, इस तरीके से भी आप कभी भी बच्चे को ना कहें कि आप खाना फिनिश कर लो इसके बाद आपको ये चीज़ मिलेगी। तो इस चीज़ का भी आप थोड़ा सा ध्यान रखें। फिर है कि क्वांटिटी का भी आप थोड़ा सा ध्यान रखें। कई बार हम बच्चे की प्लेट में इतना सारा खाना कर देते हैं कि हमें यही लगता है कि बस बच्चा किसी तरीके से खाना खा ले, किसी तरीके से उसका पेट भर जाए। आप इस तरीके से ना करें, आप खाना उसको प्रॉपर दे सकते हैं, बट कोशिश करें कि आप इस तरीके की प्लेट्स लें जिसमें प्रॉपर पार्टीशन हो। तो उस छोटे-छोटे पार्टीशन में आप थोड़ा-थोड़ा सा खाना रख दें। बच्चे का कितना भूख है वो हर पेरेंट को पता होता है कि वो कितना खाना खा सकता है। तो सपोज़ आपने दाल रख दिया, चावल रख दिया, थोड़ी सी सब्जी रख दी, थोड़ी सी रोटी रख दी, थोड़ा सा दही रख दिया, तो वो बहुत स्मॉल स्मॉल क्वांटिटी में आप रख दो, उसकी पूरी प्लेट में उतना खाना होना चाहिए अगर पूरा न्यूट्रिशन आप उसको देना चाहते हो। तो आपको भी पता लगेगा कि बच्चा कितना खाना खा पा रहा है, आपको भी पता लगेगा कि आ, उसने कितना फिनिश कर लिया है। और कई बार क्या होता है कि पेरेंट्स अपने ही खाने में से बच्चे को खाना खिला देते हैं, ऐसा भी आपको नहीं करना है। बच्चे की प्रॉपर एक प्लेट होनी चाहिए, उसकी प्लेट में प्रॉपर खाना होना चाहिए। बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में ना देते हुए, वैरायटी ऑफ फूड लेते हुए, मतलब ज़्यादा तरह का फूड होना चाहिए, ज़्यादा क्वांटिटी में फूड नहीं होना चाहिए। थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में बहुत सारी वैरायटी में फूड हो, बच्चे को जो अच्छा लग रहा होगा, बच्चे को जिस तरीके से अच्छा लग रहा होगा, बच्चा उस तरीके से खा लेगा, बच्चा वो वाला फूड खा लेगा और आपको भी पता चलेगा कि उसने क्या क्या खा लिया है, उसको क्या क्या अच्छा लग रहा है और कितना पेट बच्चे का भर गया होगा। तो ये कुछ कुछ मिस्टेक्स हैं जो हमसे हो जाती हैं खाना खिलाते टाइम, तो आप कुछ चीज़ों का ध्यान रखें। इससे पहले भी हमने दो वीडियो किए हैं कि अगर बच्चा खाना नहीं खा रहा है, उसको कुछ प्रॉब्लम आ रही है, तो उन दो वीडियोज़ में बहुत सारे पॉइंट डिस्कस किए हुए हैं। अगर आपके साथ ऐसा कुछ प्रॉब्लम आ रहा है तो आप जाके वो वीडियोस भी देख सकते हैं। तो I hope आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। लगा है तो वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है और कमेंट करके ज़रूर बताना है वीडियो आपको कैसा लगा। और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करना है। Thank you so much. आज के लिए इतना ही, आगे मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ।